हाय हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पे। दोस्तों आप लोग कैसे हैं? दोस्तों मुझे आशा है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे cheri syrup के बारे में। हम बात करेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में कि cheri syrup में क्या-क्या पाया जाता है, और हम बात करेंगे इसके यूज़ के बारे में, इसके उपयोग के बारे में, और हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, और हम बात करेंगे इसके डोज के बारे में, इसके खुराक के बारे में। दोस्तों पूरी जानकारी के लिए हमारे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। वहीं पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं cheri syrup के बारे में। दोस्तों जो नाम है चेरी, ये क्या है, syrup का ब्रांड नेम है। इस नाम से आपको फार्मेसी पे या मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से यह syrup आपको मिल जाएगी। वहीं पे हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में कि cheri syrup में क्या-क्या पाया जाता है, इसमें क्या-क्या शामिल रहता है। दोस्तों इस syrup में आयरन पाया जाता है और इसमें फोलिक एसिड पाया जाता है और इसमें साइनोकोबालामिन पाया जाता है, जिसको विटामिन बी ट्वेल्व भी कहते हैं। वहीं पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके मार्केटर के बारे में, इसके मैन्युफैक्चरर के बारे में। दोस्तों यह syrup यानी cheri syrup India Chemi health specialities private limited द्वारा बनाई जाती है। वहीं पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में, इसके एमआरपी के बारे में। दोस्तों यह syrup यानी cheri syrup आपको मेडिकल स्टोर पे लगभग एक सौ सत्तर रुपये की आपको मिल जाएगी। वहीं पे दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके यूज़ के बारे में, इसके उपयोग के बारे में। दोस्तों cheri syrup का उपयोग आयरन की कमी वाले एनीमिया के इलाज में इसका उपयोग करते हैं और दोस्तों इसका उपयोग सामान्य कमजोरी में करते हैं। और दोस्तों यह syrup जो होती है खून को बढ़ाने में सहायक होती है या हेल्प करती है। और दोस्तों इसका उपयोग आयरन की डिफिशेंसी में करते हैं। दोस्तों क्या होता है, जब हमारे शरीर में, हमारी बॉडी में आयरन की कमी हो जाती है, उस कंडीशन में cheri syrup का उपयोग करते हैं। और दोस्तों यह syrup यानी cheri syrup पोषक तत्वों की कमी को पूरा करती है। और दोस्तों यह syrup यानी cheri syrup भूख को बढ़ाने में सहायक होती है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, इसके खुराक के बारे में। हम बात कर लेते हैं एडल्ट डोज के बारे में। दोस्तों अगर आपकी एज 18 के ऊपर है यानी 18 साल के ऊपर अगर आप हैं, उस कंडीशन में डॉक्टर द्वारा 10 एम एल सुबह, 10 एम एल शाम को खाना खाने के बाद में लेने की सलाह देते हैं। वहीं पे हम बात कर लेते हैं चाइल्ड डोज के बारे में। दोस्तों अगर आपकी एज 12 से 18 के बीच है, उस कंडीशन में डॉक्टर द्वारा 5 एम एल सुबह, 5 एम एल शाम को खाना खाने के बाद में लेने की सलाह देते हैं।
वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसके दुष्प्रभाव के बारे में। दोस्तों ओवरडोज के कारण आपको सूजन आ सकती है और आपके भूख में कमी हो सकती है, यानी आपको भूख कम लगेगी, ठीक है, और आपका मुंह सूखा पड़ सकता है, यानी आपका माउथ ड्राई हो सकता है और आपको दस्त हो सकते हैं और आपको कब्जियत हो सकती है और आपका मल काला पड़ सकता है। दोस्तों अगर ये साइड इफ़ेक्ट आपको लंबे समय तक दिखाई पड़ रहे हैं तो दोस्तों cheri syrup का उपयोग बंद करें और अपने डॉक्टर से जाकर तुरंत सलाह लें। दोस्तों ऐसी ही जानकारी पाने के लिए हमारे YouTube चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you.